दोस्तों, बिहार के प्रत्येक स्कूल में कंप्यूटर शिक्षक की बहाली देखने को मिला है और इसमें टोटल पोस्ट 9000 प्लस रखा गया है। तो चलिए आगे जान लेते हैं कि इसमें कौन कौन से छात्रों को आवेदन करने का मौका दिए जाएंगे। अभी जो भी छात्र एवं छात्राएं डाटा एंट्री ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हैं, तो क्या आप लोग को इसमें आवेदन करने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेंगे, आपको सभी जानकारी मिल जाएंगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं कि इसमें कौन कौन से छात्रों को आवेदन करने का मौका दिए जाते हैं। यहाँ देखिए आज का ये पेपर कटिंग है और इसके लेकर बहुत पहले ही एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि कंप्यूटर शिक्षक की बहाली बहुत जल्द होने वाले, लेकिन अभी तक जो कोई भी विज्ञापन जारी नहीं किया गया है। लेकिन आज जो है फिर से पेपर कटिंग के माध्यम से ये नोटिस जारी किया गया है कि जो भी छात्र अभी कंप्यूटर शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग के लिए बहुत ही बढ़िया अपडेट है। तो चलिए इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं, इसमें क्या बताया जा रहा है इसके बारे में हम समझ लेते हैं। यहाँ देखिए साफ तौर पर बताया जा रहा है कि हाई स्कूल में होगी नौ हज़ार तैंतीस कंप्यूटर शिक्षक की भर्ती है। ये भर्ती जो होने वाले आप लोग को ऑनलाइन के माध्यम से पहले आवेदन लिए जाएंगे। चलिए इसके बारे में हम समझ लेते हैं कि इसमें कौन कौन सी बातों की चर्चा की गई है और ये वैकेंसी आप लोग को कब तक देखने को मिलेगा, इसके बारे में समझ लेते हैं। यहाँ देखिए राज्य के सभी 9360 उच्च और उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षक होंगे। इसमें से अभी 327 कंप्यूटर शिक्षक कार्यरत है, मतलब अभी तक में जो है 327 कंप्यूटर शिक्षक जो पहले से मतलब कार्यरत है। जो भी बिहार में हाई स्कूल है तो उन सभी हाई स्कूल में टोटल मिलाकर के 327 शिक्षक अभी पूर्ण से काम कर रहे हैं। लेकिन अब जो नए बहाली होने वाले वो कितने पोस्ट के लिए होने वाले, यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि अब जो होने वाले नौ हज़ार तैंतीस कंप्यूटर शिक्षक की बहाली होंगे। शिक्षा विभाग ने तिहत्तर सौ छिहत्तर कंप्यूटर शिक्षक के पद सृजन के लिए वित्त विभाग को भेज दिया गया। मतलब इस पे जो अब न्यू वैकेंसी आने वाले तिहत्तर सौ छिहत्तर पोस्ट के लिए आवेदन लिए जाएंगे। तो इसका जो आवेदन लिए जाएंगे सबसे पहले कैबिनेट से मंजूरी लेना पड़ता है, तो ये जो कैबिनेट के पास भेज दिया गया है। उसके बाद बताया जा रहा है कि इसके पहले सोलह सौ सड़सठ कंप्यूटर शिक्षक पद की माना गया, मतलब इससे पहले जो एक वैकेंसी निकला था कंप्यूटर शिक्षक की, तो उसमें टोटल जो है सोलह सौ सत्तावन पोस्ट रखा गया था, ठीक है। इसका जो मंजूरी भी मिल गया था, उसके बाद ये वैकेंसी निकाला गया था। उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि कंप्यूटर शिक्षक के पद सृजित है। माना जा रहा है कि वित्त विभाग की प्रशासनिक पदवर्ग समिति जल्द ही कंप्यूटर शिक्षक की बहाली के लिए शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर सहमति मिल जाएगी। सातवें चरण के तहत हाई स्कूल में विभिन्न विषयों के शिक्षक की वैकेंसी के साथ ही कंप्यूटर शिक्षक की बहाली के लिए वैकेंसी निकालेंगे। एस टी टी दो हज़ार उन्नीस में कंप्यूटर साइंस विषय के लिए माध्यमिक शिक्षा पता परीक्षा में अट्ठाईस हज़ार चार सौ तिरसठ स्टूडेंट शामिल हुए थे। इसमें मतलब कंप्यूटर जो होता है कंप्यूटर साइंस, इसमें एक एग्जाम लिए जाते हैं कंप्यूटर साइंस जो भी अभी करते होंगे, तो ये जो है एग्जाम जो लिए थे उसमें सत्रह हज़ार स्टूडेंट अभी शामिल है। मतलब ऐसे जो कंप्यूटर साइंस वाले अभी स्टूडेंट है वो सत्रह हज़ार के करीब बिहार में उत्तीर्ण है, ठीक है, ये बताया जा रहा है। उसके बाद यहाँ देखिए यानी कंप्यूटर शिक्षक की बहाली के लिए ये योग्य माने जाएंगे। मतलब अब जो कंप्यूटर शिक्षक वैकेंसी निकालेंगे, जो अभी उत्तीर्ण है पहले से कंप्यूटर साइंस कर चुके हैं, तो उन सब के लिए बताया जा रहा है कि अभी जो कंप्यूटर साइंस कर चुके हैं तो उन सब के लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है आपको कंप्यूटर शिक्षक बनने के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ तक बताया जाए कि शिक्षक के लिए बीएड होना अनिवार्य नहीं है, मतलब इसमें आप लोग आवेदन जो करेंगे इसमें बीएड होना कोई अनिवार्य नहीं है। इसमें बताया जा रहा है कंप्यूटर साइंस में डिग्री या diploma, MSc computer BTech, मतलब इसमें अगर आप लोग आवेदन करेंगे तो बीसीए होना चाहिए, मतलब बैचलर कंप्यूटर एप्लीकेशन, या तो आप कंप्यूटर साइंस की है तो तब पर भी इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। एमसीए कर चुके हैं तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर आप लोग बीटेक कर चुके हैं या पीजी कर चुके हैं तो आप लोग भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इसमें बात रह जाती कि अभी जो भी छात्र डाटा एंट्री ऑपरेटर की तैयारी कर रहे तो क्या आप लोग को इसमें आवेदन करने का मौका दिए जाएंगे। आपको बता दूं, अगर आप एडीसीए के अलावा एमसीए कर रखे हैं, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन कर चुके हैं या कंप्यूटर साइंस कर चुके हैं तो इसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं आसानी से। लेकिन आप लोग जो एक ईयर्स का कंप्यूटर कोर्स किया है, ये नॉर्मल कोर्स है, इसमें M S Excel, M S PowerPoint ये सब पढ़ाए जाते हैं। लेकिन वो जो होता है हाई लेवल का कंप्यूटर साइंस होता है और एम सी ए जो होता है इसमें जावा होता है, लैंग्वेज होता है, ये सब पढ़ाई करना पड़ता है। तो लेकिन अभी जो ए डी सी ए कर रखे तो आप लोग इसमें आवेदन नहीं कर सकते फिलहाल। लेकिन जो भी छात्र अभी कंप्यूटर साइंस की है या एम सी ए कर रखे हैं तो आप लोग इसमें आवेदन आसानी से कर सकते हैं। लेकिन बात रह जाती है इसका आवेदन कब से लिए जाएंगे, क्योंकि इसमें जो पोस्ट रखा गया है टोटल 9033 पोस्ट रखा गया है, लेकिन अभी कैबिनेट से जो मंजूरी मिलने वाले हैं उसे मात्र तिहत्तर सौ छिहत्तर पोस्ट के लिए मंजूरी मिलने वाले हैं, क्योंकि मात्र तिहत्तर सौ छिहत्तर अभी पोस्ट जो है खाली है। और जो टोटल पहले से कार्य कर रहे हैं कंप्यूटर शिक्षक, वो पहले से भी कुछ कार्यरत है कुछ संख्या में। तो अभी जो नए वैकेंसी आने वाले हैं वो तिहत्तर सौ छिहत्तर पोस्ट के लिए आने वाले हैं। इसका जो अभी कैबिनेट के पास भेजा गया है, जल्द इस पर मंजूरी ली जाएगी, उसके बाद इसका आवेदन शुरू कर दी जाएगी। इसका आवेदन जो होंगे आपको दिसंबर, जनवरी या तो फरवरी तक में देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसके लेकर बहुत पहले एक विज्ञापन जारी हुआ था कि बहुत जल्द होने वाले कंप्यूटर शिक्षक की बहाली, लेकिन अभी तक जो है कोई नोटिस जारी नहीं किया गया था। लेकिन बिहार में बहुत सारे ऐसे कंप्यूटर साइंस वाले स्टूडेंट हैं जो उत्तीर्ण करके डिग्री लेकर बैठे हुए हैं, लेकिन उसको जो है Computer Teacher जो बनेंगे इसके लेकर अभी कोई तक वैकेंसी देखने को नहीं मिला है। फिलहाल इसके लेकर अभी ऑफिशियल कोई नोटिस जारी नहीं किया गया है, लेकिन जैसे ही कैबिनेट से मंजूरी मिलते हैं उसके बाद इस पद के लिए आवेदन लिए जाएंगे। तो ये आपको जनवरी या फरवरी तक में आपको देखने को मिल सकता है। जो भी छात्र अभी कंप्यूटर साइंस या एमसीए कर रखे हैं तो आप लोग के लिए बहुत ही बढ़िया मौका मिल सकता है कंप्यूटर शिक्षक बनने के लिए। फिलहाल इसके लेकर अभी कोई भी आवेदन का डेट जारी नहीं किया गया है। आप लोग चैनल भी बने रहिए या आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बहुत जल्द इसका ऑफिशियल नोटिस आएंगे तो उसके बाद हम आपको प्रॉपर तरह से जानकारी देने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।